Hello guys, sushant singh rajput case में rhea chakraborty को लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा गाइज आप सबको पता है कि sushant singh rajput केस में अब एजेंसी जो हैं वो बहुत तेज़ी से काम कर रही हैं because of sushant singh rajput के फैंस। sushant singh rajput के जो फैंस हैं उनकी वजह से अभी जो भी एजेंसी जो हैं वो सही से काम कर रही हैं, क्योंकि sushant singh rajput के जो फैंस हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा प्रेशर बना के रखा है एजेंसीज के ऊपर। लेकिन अभी जो सबसे बड़ी अपडेट आ रही है वो है एनसीबी के मेन ऑफिसर समीर वानखेड़े के को, को लेकर, समीर वानखेड़े की तरफ से। जैसा गाइज आप सबको पता है कि समीर वानखेड़े जो कि एनसीबी के मेन ऑफिसर हैं, उनकी तरफ से थर्टी थाउजेंड का थर्टी थाउजेंड पेज का जो है एक चार्जशीट सबमिट की गई है, जिसमें थर्टी थ्री लोगों का नाम सामने आया है और वो थर्टी थ्री लोग जो हैं sushant singh rajput केस में मेन कल्प्रिट के रूप में देखे जा रहे हैं। rhea chakraborty, showik chakraborty, दीपेश सावंत, ये सारे के सारे लोगों का नाम है। लेकिन उनमें से जो सबसे ज़्यादा मेन है वो rhea chakraborty, showik chakraborty और दीपेश सावंत, इन्हीं तीन लोगों का नाम सामने आया है कि ये लोग जो है sushant singh rajput केस में इनका सबसे ज़्यादा अहम रोल था। लेकिन अभी जो एक बड़ी अपडेट आ रही है वो ये कि rhea chakraborty को अरेस्ट करने की बात जैसा कि कल ही बोली गई थी कि आज जो है अरेस्ट किया जाएगा, तो अभी एक बड़ी सा-, बात सामने आ रही है कि ट्वेंटी सेवन ए जो चार्ज लगा दिया गया है rhea chakraborty के केस पर, और वो भी एनसीबी के द्वारा, और एनसीबी ने जो है कोर्ट में अपना एविडेंस आज जो है दिखाने की बात की है। एनसीबी की तरफ से सीधा-सीधा बोला गया कि आज जो है हम अपना पूरा कोर्ट में ले जाके सब कुछ पब्लिक सबूत दिखाएंगे। साथ में ही ट्वेंटी सेवन ए के साथ साथ जो rhea chakraborty ने और बहुत सारे गुनाह किए हैं वो सारे के सारे एविडेंस जो है हम जो है हाई कोर्ट में आज सबमिट करेंगे, और जैसे ही हाई कोर्ट की तरफ से फैसला सुनाया जाता है और आज के आज ही हम जो है rhea chakraborty को गिरफ्तार कर लेंगे। और सबसे बड़ी बात जो बोली गई है उनकी तरफ से, उन्होंने बोला है कि ट्वेंटी सेवन ए के तहत अगर मुजरिम साबित होता है तो उसको दस साल की सज़ा होती है, लेकिन rhea chakraborty ने ट्वेंटी सेवन ए के अलावा और कई जुर्म किए हैं वो भी ड्रग्स केस में, तो उसको कम से कम बीस साल की सज़ा जो है वो होनी कंफर्म हो गई है। और साथ में ये भी बताया कि rhea chakraborty ने खुद ही इस चीज़ को एक्सेप्ट किया था, उसके जब पूछताछ चल रही थी तो उसने खुद ही एक्सेप्ट किया था कि वो ड्रग्स लेती थी और ड्रग्स केस में वो कई जगहों पे इन्वॉल्व थी, और साथ में ही उसके ब्लड सैंपल से भी बहुत ज़्यादा मात्रा में ड्रग्स की ड्रग्स की मात्रा पाई गई है। तो ये कहीं ना कहीं से बहुत बड़ा सबूत है rhea chakraborty के खिलाफ में। उसके अलावा ड्रग्स के अलावा जो मेन केस उसके ऊपर लग रहा है वो sushant singh rajput केस को ड्रग्स की लत में फंसाने को लेकर, तो ये सारी के सारे केस लगकर rhea chakraborty को ट्वेंटी ईयर का जो है जेल होगी। ये जो है एनसीबी की तरफ से एक बड़ी अपडेट दी गई है। तो कहीं ना कहीं अब rhea chakraborty पूरी तरह से फंस गई है। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है और को क्या जेल आज पहुंच जाती है या नहीं। गाइज आपका क्या ओपिनियन है, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।